Hello everyone, welcome to our channel. आज की इस वीडियो में हम साइड में हुकाई की पट्टी लगाना सीखेंगे। ये वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो है हमारे व्यूवर्स के डिमांड पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, लेट गेट स्टार्टेड। तो देख सकते हैं आप, यहाँ पर मैंने पूरा ब्लाउज़ रेडी किया हुआ है और इसकी फिटिंग नहीं लगाई है। अब आपको क्या करना है कि जितना भी आपने मार्जिन लिया था कटिंग के टाइम, उस पर आप निशान लगा दीजिए। जैसे कि मैंने दो दो इंच लिया था, तो मैं यहाँ पर दो दो इंच फिटिंग के लिए निशान लगा रही हूँ। इसके लिए आपको एग्जैक्ट फिटिंग का निशान लगा लेना है। जो आपका एग्जैक्ट फिटिंग की आप सिलाई लगाते ना, उसका निशान लगा लीजिए। तो देखिए मैंने दोनों साइड निशान लगा दिया है और ये निशान हम बाजू तक भी लगा देंगे मार्जिन का, क्योंकि सिलाई लगानी है हमें वहाँ तक। अब आपको जो हाथ की उल्टी साइड होती है उधर तो पूरी फिटिंग लगानी है, क्योंकि ये साइड आपकी दिखती है, और जो सीधी साइड होती है ना उधर हम हुकाई की पट्टी बनाएंगे। अब ऐसा क्यों? क्योंकि उल्टी साइड जो होती है ना वो हमारी पूरी नज़र आती है, और जो सीधी साइड होती है वो हमारे साड़ी के पल्लू से कवर हो जाती है, यानी कि ढक जाती है, वो नज़र बिल्कुल नहीं आती। तो हम इस तरफ हुकाई की पट्टी बनाएंगे और इस तरफ जैसे हम नॉर्मल ब्लाउज सिलते हैं और फिटिंग लगाते हैं ना, सेम ऐसे ही हमें पूरी फिटिंग लगा देना है, कहीं से भी इसे ओपन नहीं रखना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर कुछ सिलाई लगाई हुई है, फिर भी मैं आपको लगा कर दिखाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगाई हुई है पूरे में। तो इसी तरीके से आपको बाजू से पूरी फिटिंग लगा लेनी है सिंपल ब्लाउज़ की तरह। और जो राइट साइड है यानी कि सीधी साइड है हमारे हाथ की, इस तरफ हम इसे पूरा ओपन रखेंगे और मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आपको हुकाई की पट्टी बनाना है इसमें। तो देखिए जहाँ पर हमने स्लीव जॉइंट की है यानी कि आर्म होल की जगह, हमें क्या करना है कि दो से ढाई इंच पर एक मार्किंग करना है, क्योंकि नीचे हमारी हुकाई की पट्टी रहेगी, थोड़ी सी नीचे होती है वो हमारे आर्म होल की जगह से। तो देखिए इस तरीके से मैं इंच टेप रख दूंगी, स्लीव्स जॉइंट की है वहाँ पर, और दो इंच पर एक निशान लगा दूंगी। और ब्लाउज अगर आप लॉन्ग बना रहे हैं तो आप ढाई से तीन इंच पर लगा सकते हैं, बाकी दो इंच नॉर्मल ब्लाउज़ के लिए काफ़ी है। तो मैंने यहाँ पर दो इंच पर एक निशान लगा दिया है। अब दो इंच पर ये जो निशान लगाया है ये इसलिए लगाया है कि दो इंच के नीचे हम हुकाई की पट्टी बनाएंगे और ऊपर बाजू से इस दो इंच तक हम सीधी सिलाई लगाएंगे। अब इन निशानों को मैंने दोनों साइड ले लिया है, यानी कि हमारे आगे के हिस्से फ्रंट में और बैक में दोनों तरफ मैंने ये निशान लगा दिए हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं एक तरफ तो हमें पूरी सिलाई लगानी है और एक तरफ हमें हुकाई की पट्टी बनानी है। तो जिस तरफ हुकाई की पट्टी बनानी है उस तरफ मैंने पूरा खुला रखा हुआ है और इस तरफ हम सिलाई लगाएंगे जिस तरफ हमारी उल्टी साइड है, ठीक है। अब आप उल्टी सीधी में कंफ्यूज नहीं होएगा, राइट और लेफ्ट है, जैसे कि सीधी तो राइट साइड और लेफ्ट यानी कि उल्टी साइड। तो चलिए अब मैं आपको मशीन लगाकर मशीन पर दिखाती हूँ। तो सबसे पहले जिधर हम पूरी फिटिंग के लगाएंगे ना उधर आपको किस तरीके से पूरी सीधी सिलाई लगानी है ये आप देख लीजिए। इस तरफ हम हुकाई की पट्टी नहीं बना रहे हैं लेफ्ट साइड में यानी कि उल्टी साइड में। यहाँ पर मैं पूरी सिलाई सीधी सीधी लगा दूंगी जिससे हम नॉर्मल ब्लाउज़ में लगाते हैं।
ये देखिए इस तरीके से मैंने एक तरफ पूरी सिलाई लगा दी है। अब इस तरफ वाली साइड हम हुकाई की पट्टी बनाएंगे। तो देखिए मैंने इसे इस तरीके से सेट कर लिया है। अब हम यहाँ बाजू से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे इस तरीके से। और जो हमारा दो इंच का हमने निशान लिया है ना, वहाँ तक हमें सीधी सिलाई लगाना है इसके अंदर। तो इस तरीके से सिलाई लगाएंगे सेट करते हुए इसे पूरा। मैं इस दो इंच तक इस सिलाई को लेकर आऊँगी। मैंने आज स्पीड स्लो रखी क्योंकि आप सभी कहते हैं कि आप जल्दी में मत बताया कीजिए, धीरे धीरे बताइए। तो मैंने आज आराम से ही बनाया है वीडियो को पूरा। और ये जो स्लीव्स की सिलाई है ना, इसका झुकाव स्लीव्स की तरफ होना चाहिए, ये बात आप हमेशा ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से मैं सिलाई लगाते हुए दो इंच के निशान तक आ जाऊंगी। ये देखिए निशान हमारा आ गया है। अब यहाँ तक मैं सिलाई लगा दूंगी और यहाँ पर जाकर ना अच्छे से मुंह पैक करना है, यानी कि दो से तीन बार सिलाई घुमाना है क्योंकि खुल जाएगी सिलाई, है ना। तो देखिए मैंने इस तरीके से आपको वीडियो में बता दिया है। अब मैं इसे निकाल दूंगी। अब हम हुकाई की पट्टी बनाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ तक सिलाई लगा दी है, ये इतना ओपन रहेगा, इतने में हमारी हुकाई की पट्टी बनेगी और बाकी पूरा सिलाई कर दिया है मैंने, ठीक है। तो यहाँ पर हमें हुक और आई की पट्टी बनाना है। तो हुक की पट्टी के लिए तो हम नॉर्मल फोल्ड कर लेंगे पहले, आई की पट्टी हम अलग से लगाएंगे। तो पहले आपको इसे फोल्ड कैसे करना है, जो हमने मार्जिन का निशान बनाया है ना, उसी मार्जिन के निशान को हम राइट साइड ले लेंगे। देखिए मैंने किस तरीके से फोल्ड करके लिया, सेम ऐसे ही ले लीजिए और इसे डबल फोल्ड कर लीजिए। ये देखिए, ठीक है। तो सीधी साइड ले लेंगे ना तो आपको पता रहेगा। तो इस तरीके से मैंने फोल्ड कर लिया है। दोनों ही पट्टियों को फ़िलहाल तो आपको ऐसे ही फोल्ड करना है, जैसे हम कुर्ती के चाक नहीं बनाते हैं, सेम ऐसे ही। तो देखिए यहाँ पर जाकर हमारी सिलाई है। तो चलिए मैं मशीन पर आपको दिखा देती हूँ। सेम इसी तरीके से हम फोल्ड करेंगे। पहले आपको हुक की पट्टी को भी ऐसे ही फोल्ड करना है, आई की पट्टी को भी ऐसे ही फोल्ड करना है। फिर फिर हम अलग से आई की पट्टी भी बनाएंगे इसके अंदर। तो इस तरीके से मैं सीधी सिलाई लगा दूंगी इसमें। ये सिलाई आपको कोने पर लगाना है, उस तरफ लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ तक हम स्टिच करते हुए आएंगे और बिल्कुल आराम से करना है। अब यहाँ तक आते हुए आपको सुई को अंदर रख देना है, इस बात का ध्यान रखना है जिससे मैंने वीडियो में रखा। उसके बाद इसे घुमा देंगे और बाहर तक आ जाएंगे। अब हम एक और पट्टी बनाएंगे। ये एक साइड की जो हमारी एक और तरफ की फोल्ड करनी बाकी थी ना, उसे भी फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरीके से इधर भी हम फोल्ड कर लेंगे। राइट साइड भी आप निशान ज़रूर लीजिएगा ताकि आपको पता रहे और ज़्यादा कम ना हो कपड़ा, वरना अच्छा नहीं लगेगा साइड में। और हम आई की पट्टी इसमें अलग से बनाएंगे, जैसे कि मैंने कहा, जिससे हुक आई ना अच्छे से सेट हो जाए। अब इधर भी ऐसे ही करेंगे, घुमाते हुए आएंगे और थोड़ा सा यहाँ पर आप ध्यान से देखना इसे कि मैं क्या कर रही हूँ। तो इस तरीके से आप इसे निकाल दीजिए। फ़िलहाल मैं आपको आई की पट्टी बनाना बताऊँगी, उसके बाद इसे सेट करना बता दूँगी। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर आप देखिए ये पट्टी बना ली है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो सिलाई कितनी फिनिशिंग से आई है साइड्स की, आप देख सकते हैं बिल्कुल कुर्ती के चाक की तरह बना है ये।
अब हम आई की पट्टी जो होती है वो अलग से कटिंग करके इसमें लगाएँगे, जिससे क्या होगा कि साइड में हुक लगाने के बाद भी ये चौड़ा सा ना हो, इसके लिए हम पट्टी अलग से बनाएँगे, ठीक है। और ये जो पट्टी है ये बैक के पार्ट में अटैच होगी। आई की जो पट्टी है ना वो फ्रंट पार्ट में नहीं लगेगी, बैक के पार्ट में लगेगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है, फ्रंट पार्ट में नहीं रखेंगे हम इसे, बैक पार्ट में लगाएँगे। तो चार इंच मैंने इसकी चौड़ाई ली है, आप देख सकते हैं, और लंबाई जो है ब्लाउज के अकॉर्डिंग लेना है। तो बैक पार्ट में ये अटैच होगी, जैसे कि मैंने कहा फ्रंट पार्ट में अटैच नहीं होगी, फ्रंट पार्ट हुक का रहेगा और बैक का पार्ट आई की पट्टी का रहेगा, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। तो अब हमें यहाँ निशान जो हमारा है वो वहाँ तक का है, तो मैंने वहाँ पे निशान लगा दिया है जो हमारी सिलाई है। नीचे से हम आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे इस पट्टी को और ऊपर से एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो मैं इस तरीके से चाक से निशान बना दूंगी। ब्लाउज में हमारी सिलाई जहाँ तक की है वहाँ मैंने निशान लगा दिया है ताकि हमें पता रहे। तो कुल मिला के इस पट्टी को मैंने डेढ़ इंच लंबा लिया है, आधा इंच नीचे के लिए और एक इंच ऊपर के लिए। अब इस तरीके से ये हम इसे डबल फोल्ड कर देंगे, यहाँ से यहाँ दोनों तरफ से फोल्ड कर लेंगे थोड़ा थोड़ा सा, और फिर एक और बार इसे अगेन फोल्ड कर देंगे। आई की पट्टी थोड़ी चौड़ी ही रहती है तो अच्छा रहता है। आप चाहे तो सिंगल सिंगल करके स्टिच कर सकते हैं, मैंने दोनों काम एक साथ किए हैं। तो इस तरीके से दोनों तरफ फोल्डिंग करते हुए हाफ हाफ इंच इसे मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और किनारे पर हम इसमें सिलाई लगा देंगे। और ये पट्टी हमारे पीछे के हिस्से पर अटैच होगी, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखना, फ्रंट पार्ट में आई की पट्टी नहीं लगेगी, बैक के पार्ट में लगेगी। इस तरीके से मैंने सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पर भी मैं इसे एक तरफ से फोल्ड कर दूंगी, मैं पहले करना भूल गई थी। तो एक तरफ फोल्ड करना है, एक तरफ नहीं करना है, एक तरफ ओपन ही रहने दीजिए, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे मैंने इसे फोल्ड कर दिया है। अब इस पट्टी को हम पीछे वाले हिस्से में अटैच करेंगे, ठीक है। देख सकते हैं आप ये पट्टी पूरी मेरी बन गई है। तो जिस तरफ सिलाई है ना उसे अंदर की तरफ दबाएंगे और जिधर सिलाई नहीं है उसे नहीं दबाएंगे। तो मैंने ब्लाउज को पहले सीधा कर लिया है, आप देख सकते हैं, क्योंकि सीधी साइड से ही हम अटैच करेंगे। तो ये सीधा कर लिया है मैंने ब्लाउज और ये ब्लाउज का बैक पार्ट है, ये देखिए, और ये नीचे वाला फ्रंट पार्ट है। अब हम बैक के पार्ट के ऊपर रखेंगे इस तरीके से। इस पर नीचे से हम पट्टी को बराबर लेंगे बिल्कुल, क्योंकि हमने आधा इंच फोल्ड कर दिया है। तो इस सिलाई वाली साइड में अंदर दबाऊंगी और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे हम ऊपर की तरफ। देखिए इस तरीके से किनारी पर, ब्लाउज की किनारी वाले पार्ट पर सिलाई लगाएंगे यहाँ पर, है ना, क्योंकि इधर तो हमारी ऑलरेडी एक सिलाई है, उधर नहीं लगाना है, किनारी पर लगाएंगे। तो चलिए मैं आपको मशीन पर लगाकर दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरीके से इसे इस तरीके से रखना है आपको, नॉर्मल सिलाई लगा देना है। इस तरीके से अगर आप हुकाई की पट्टी बनाएंगे ना तो बहुत अच्छे से रहेगी आपकी हुकाई की पट्टी और साइड में हुकाई भी आपको अच्छे से लग जाएंगे, दिक्कत नहीं आएगी। और अगर आप डायरेक्ट ही उसी पर कर देंगे ना तो वहाँ पर गैप सा दिखेगा और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा वो। तो यहाँ पर आप थोड़ा ध्यान से देखना कि किस तरीके से आपको इस पट्टी को टगेट करना है। तो देखिए यहाँ तक तो मैं सीधी सिलाई लाऊंगी, फिर निडल को अंदर रखना है आपको, इस बात का ध्यान रखना है। ये नीडल मैंने अंदर रख दी। अब आपको इसे दोनों पट्टी को एक दूसरे के ऊपर थोड़ा सा आधा इंच में सेट करना है। तो देखिए मैंने इसे इस तरीके से घुमा लिया। अब घुमाने के बाद में इस पट्टी को हमें इसके ऊपर करना है। तो कितना ऊपर करना है, सिलाई लगेगी थोड़ी, तो हम आधा इंच पर एक निशान बना देते हैं। देखिए यहाँ पर मैं मार्क करके दिखा देती हूँ आधा से एक इंच पर, ताकि आपको समझने में आसानी होगी। यहाँ पर मैंने एक निशान लगा दिया। अब इस पट्टी को इस तरीके से इसके ऊपर रखेंगे, बहुत आसानी से रखा जाएगी ये। इस तरीके से रखने के बाद हम यहाँ तक सिलाई लगा देंगे और थोड़ा सा मुंह पैक कर देंगे यहाँ भी। तो इस तरीके से आपकी पट्टी जो होगी ना बहुत ही अच्छी फिनिशिंग से तैयार होगी। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से बन गई है हमारी पट्टी। ये देखिए जैसे कुर्ती के चाक बनते हैं ना, ये हमारी आई की पट्टी है और ये इधर वाली हमारी हुक की पट्टी है। तो बहुत अच्छी फिनिशिंग से बन के आती है, जैसे कि चाक बनते हैं। और हमने आधा इंच थोड़ा सा इसे एक दूसरे के ऊपर प्रेस भी किया ताकि ये उठी उठी सी ना लगे, बिल्कुल अच्छे से बॉडी पर फिट हो जाए। तो देख सकते हैं हमारी दोनों पट्टियां बनकर तैयार है और बहुत अच्छी इसकी फिनिशिंग भी आई है। आप इसी तरीके से बनाइएगा तो बहुत अच्छे से बन जाएगी। और यहाँ पर मैंने अब हुकाई भी अटैच कर दिए हैं, ये देखिए बिल्कुल सेट हो जाती है। सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई चीज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.